धन बल का बेतहाशा प्रयोग हुआ, शासन की गुंडाई खुल करके सामने आया। यहाँ का एस डी एम, यहाँ का एस डी पी ओ, यहाँ का थाना प्रभारी जिस तरह से गुंडागर्दी किया, जदयू के कार्यकर्ता की तरह, रखैल की तरह काम करने का काम किया, तो निश्चित तौर पर ये लोकतंत्र के लिए घातक है। Nitish Ji से लोकतंत्र की रक्षा की अपेक्षा कतई संभव नहीं है। नीतीश कुमार जी अनैतिक, अलोकतांत्रिक विचारधारा के पोषक हैं। बहुत लोगों ने तो खुशफहमी में खुश रखने के लिए, दबंगों को खुश रखने के लिए कह दिया कि हमने फलना को वोट दिया, लेकिन सच ये है कि सब मतदाता बढ़ चढ़ कर करके कुशेश्वर स्थान की महान जनता ने ललटेन को वोट दिया है। जहां हमको मत नहीं मिलता था वहां मत मिला है। और मैं डंके की चोट पर कहता हूं, आदरणीय नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी की जो वचन पत्र हैं, जो उनका जो कमिटमेंट है ए टू जेड का, उसको हर लोगों ने स्वीकारा है, नर और नारी। मुसहर जाति के लोगों को, सदा बिरादरी के लोगों को पीटा है, माता और बहनों को, लेकिन उस दर्द को सहा, लेकिन इनके प्रताप, इनके प्रभाव में नहीं आए और लोगों ने ललटेन छाप पर वोट देने का काम किया। जिस तरह से नैतिकता को ताक पर रख कर करके सत्ता का दुरुपयोग किया है आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में, इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता है। सारे देखिए सोशल मीडिया पर चल रहा है किस तरह से पैसे पर वोट खरीदने की बात हो रही, साड़ी धोती, न जाने क्या क्या प्रलोभन दिया जा रहा है। जदयू के प्रत्याशी गुंडागर्दी से बाजार आहत है, बाजार के लोग वोट चुपचाप ललटेन में डाल दिए, लेकिन नाम नहीं लेंगे कि ललटेन को वोट दिए।
RJD प्रवक्ता shaktisingh yadav जी हमारे साथ है। shaktisingh yadav जी, मतदान जो है वो संपन्न हो गए हैं, फीडबैक जो है कुशेश्वर स्थान का वो आपके पक्ष में होता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। हमने भी लोगों से फीडबैक लिया है, जदयू जो है यहाँ पर आगे चल रही है। आप, आपका फीडबैक क्या है?
कुशेश्वर स्थान में राष्ट्रीय जनता दल प्रचंड बहुमत से जीतेगी। आप लोगों ने पता नहीं कहाँ कहाँ घूम लिए, सड़क किनारे गए होंगे, कमर तो सड़क में तो गए नहीं होंगे, जहाँ की मतदाता आक्रोश में है, परिवर्तन चाह रहे हैं। अब गए होंगे हिरनी पंचायत, गए होंगे पोखराम में, लेकिन आप वोट कर तो वहाँ भी हमको मत मिला है।
तो वहाँ आपके वोटर नहीं है।
जहाँ हमको मत नहीं मिलता था वहाँ मत मिला है। और मैं डंके की चोट पर कहता हूँ, आदरणीय नेता तेजस्वी प्रसाद यादव जी की जो वचन पत्र हैं, जो उनका जो कमिटमेंट है ए टू जेड का, उसको हर लोगों ने स्वीकारा है, नर और नारी, चाहे किसी धर्म के मानने वाले लोग हैं, सब लोगों ने, युवा ने, युवतियों ने स्वीकार करते हुए चुपचाप ललटेन छाप पर बटन दबाया है और बकार भी नहीं निकाला है कि हम किसको वोट दिया है। बहुत लोगों ने तो खुशफहमी में खुश रखने के लिए, दबंगों को खुश रखने के लिए कह दिया कि हमने फलना को वोट दिया, लेकिन सच ये है कि सब मतदाता बढ़ चढ़ कर करके कुशेश्वर स्थान की महान जनता ने ललटेन को वोट दिया है। गणेश भारती जो हमारे प्रत्याशी हैं राष्ट्रीय जनता दल के, उनके पक्ष में मतदान देने का काम किया। धन बल का बेतहाशा प्रयोग हुआ, शासन की गुंडाई खुल करके सामने आया। यहाँ का एस डी एम, यहाँ का एस डी पी ओ, यहाँ का थाना प्रभारी जिस तरह से गुंडागर्दी किया, जदयू के कार्यकर्ता की तरह, रखैल की तरह काम करने का काम किया, तो निश्चित तौर पर ये लोकतंत्र के लिए घातक है। पैसा, दारू, न जाने कितने बहाव किए गए यहाँ, सबके वीडियो जारी हुए। चुनाव के दिन, आज के दिन मुसहरटोली में जाकर करके पुलिस वर्ग के लोगों ने, पुलिस तंत्र ने जिस तरह से मुसहर जाति के लोगों को, सदा बिरादरी के लोगों को पीटा है, माता और बहनों को, लेकिन उस दर्द को सहा, लेकिन इनके प्रताप, इनके प्रभाव में नहीं आए और लोगों ने ललटेन छाप पर वोट देने का काम किया। हम दो तारीख को देखिएगा, कहीं दिखाई नहीं पड़ेंगे। जदयू कहीं है, कहीं दिखाई नहीं पड़ेगा। जदयू अब कल की कहानी हो गई। जिस तरह से नैतिकता को ताक पर रख कर करके सत्ता का दुरुपयोग किया है आदरणीय नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में, इससे बड़ा उदाहरण नहीं हो सकता है। सारे देखिए सोशल मीडिया पर चल रहा है किस तरह से पैसे पर वोट खरीदने की बात हो रही, साड़ी, धोती, न जाने क्या क्या प्रलोभन दिया जा रहा है, पैसे दिए जा रहे हैं, हर घर में जाके पाँच सौ रुपया दिया जा रहा है, साड़ी दिया जा रहा है, जो जितना मांग रहा है उतना दिया जा रहा है। लेकिन महान जनता को हम सैल्यूट करते हैं।
आप ये आप ये बोल रहे हैं कि जदयू ने दारू बांटा, साड़ी बांटा, पैसा बांटा, लेकिन फिर भी जो मतदाता है वो आपको ही वोट देंगे।
कहते हैं, हम तो कह रहे हैं ना कि धन बल पर जन बल भारी पड़ेगा। और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी जी को लोग अपना आइडियल और आदर्श मान लिया है कि नेता बिहार को विकास के गति देने वाले हैं, ये युवाओं के बल हैं, ये बेरोजगारी को बल हैं, ये गरीबों के बल हैं। वो इसीलिए राष्ट्रीय जनता दल को लोगों ने स्वीकारा है। और ये सारे युवा युवती देखिए, नर और नारी लाइन लगा करके यहाँ देखिए कि महिलाओं की तादाद ज़्यादा है, क्योंकि पुरुष वर्ग के लोग गरीब इलाका है, कमाने के लिए देशाटन में चले जाते हैं, बाहर चले जाते हैं कमाने के लिए, देशाटन करने जाते हैं और वहाँ से कमा करके भेजते हैं, परिवार का भरण पोषण करते हैं। छः महीना बाढ़ रहता है, कोई आवागमन का रास्ता नहीं है, माता बहनें नौ से वोट देने के लिए आ रहे हैं। डिस्क्रिमिनेट डिस्क्रिमिनेट किया गया कास्ट देख करके, जाति देख करके। आप पता करें स्कूल स्कूलों में जाकर करके जाति देख करके स्कॉलरशिप दिया जाता है। यहाँ इतने खराब स्थिति है। जदयू के प्रत्याशी गुंडागर्दी से बाजार आहत है, बाजार के लोग वोट चुपचाप ललटेन में डाल दिए, लेकिन नाम नहीं लेंगे कि ललटेन को वोट दिए। ये हालात है। तो चारों तरफ जो हालात है एकदम परिवर्तन की बयार है और सब लोग राष्ट्रीय जनता दल को वोट देने का काम किया है। हम सैल्यूट करते हैं महान जनता के, कुशेश्वर की महान जनता को, महागठबंधन, जनता दल, राष्ट्रीय जनता दल, कम्युनिस्ट पार्टी, सभी कार्यकर्ता सभी कार्यकर्ता मिल बैठ करके लोगों ने राष्ट्रीय जनता दल को जिताने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ा है और यहाँ प्रचंड बहुमत से हम चुनाव जीतेंगे।
आप ये कह रहे हैं कि लोगों ने लालटेन छाप पर बटन दबाया है, लेकिन नीतीश कुमार के डर के डर से जो है वो ये बोल नहीं बोल रहे हैं कि उन्होंने लालटेन को वोट दिया है।
अब आपको समझ में नहीं आता है कि जहाँ S D O, S D P O, थाना प्रभारी धमकी दे रहा है कि आप आदमी रखते हो, अब ललटेन में वोट देते हो, तो कैसे बकार निकाले कि अब ललटेन ने वोट दिए हैं? वो चुपचाप और ललटेन छाप, इसी मूल मंत्र को स्वीकार करते हुए, अंगीकार करते हुए लोगों ने मतदान देने का काम किया।
ये चुप्पा वोट है, चुप्पा। और चुप्पा वोट जो है राजद के साथ गया है। Nitish Ji हाथ मलते रह जाएंगे। नैतिकता की अगर एक बूंद अगर आंखों में कहीं बचा होगा तो दो तारीख को परिणाम आने के बाद Nitish Ji को प्रत्याग करना पड़ेगा।
आपने एक ऑडियो वायरल किया है एस डी ओ का, लेकिन ये आज जो है जदयू ने भी एक ऑडियो वायरल कर दिया है वीडियो का, जो पूर्व में वीडियो थे यहाँ के
अरे वो तो फर्जी फर्जी ऑडियो है भाई, यहाँ कोई वीडियो कुशेश्वर स्थान में है ही नहीं उस व्यक्ति राम का। वो तो अब पहले कौन था नहीं था, पहले कहाँ थे कहाँ नहीं थे, ये तो लोग फर्जी लोग ना है।
पहले थे, वो
ये गणेश जी को दूध पिलाने वाले लोग हैं ना, इससे क्या अपेक्षा करिएगा। चारों तरफ इनकी भद पिट रही है देश और दुनिया में कि इलेक्शन कमीशन को भी धत्ता बुला रहे हैं, चुनाव आयोग को अपने हाथ की कठपुतली बनाना चाह रहे हैं, सबको धत्ता बुलाते हैं, अनैतिक आचरण करते हैं, मंत्री संतरी बाजारों में खुलेआम घूमते हैं, स्कॉट करती है, मंत्रियों के स्कॉट करते हैं यहाँ पुलिस, जब नहीं करना है चुनाव के समय में स्कॉट करके गांव तक ले जाते हैं, दबाव बनाते हैं। इन अधिकारियों की भी खैर नहीं होगी। ऐसे अधिकारियों को अच्छा, जो अधिकारी कानून को अपने हाथ में लेगा, कानून उसको छोड़ेगी क्या? दुनिया में किसी को कानून ने नहीं छोड़ा है।
सत्ता दल का दुरुपयोग कर रही है नीतीश सरकार, वोट की चोरी करवा रही है।
जनादेश जनादेश की चोरी उनकी फितरत रही है। चुनाव जीत कर किधर चले गए, तो जिनकी फितरत ही रही है जनादेश की चोरी करना, उनसे अपेक्षा क्या है? किस बात की अपेक्षा? Nitish Ji से लोकतंत्र की रक्षा की अपेक्षा कतई संभव नहीं है। नीतीश कुमार जी अनैतिक अलोकतांत्रिक विचारधारा के पोषक हैं और उस व्यक्ति से आप कैसे अपेक्षा करते हैं कि लोकतांत्रिक हो गए? और डेमोक्रेटिकल लीडर नीतीश कुमार जी, दोनों में विरोधाभास है। एक बात आप जान लीजिए, कुशेश्वर की में बहुत कुछ चक्र चला, बहुत तरह के तांडव चले, बहुत तरह के जो बाहुबली लोग हैं, धनबल बल वाले लोग हैं, गरीबों को दबाने की कोशिश किया, लेकिन गरीब चुपचाप रहा और चुपचाप एक ही मूल मंत्र को आत्मसात किया, चुपचाप ललटेन छाप।
चलिए अंतिम सवाल, क्या दो तारीख को आप लोग खेला कर देंगे बिहार में?
दो तारीख को जनता ने खेला कर देगी। तारापुर की जनता या कुशेश्वर स्थान जहां आप हैं वहां की जनता छोड़ेगी क्या? ताड़ी पार करेंगे इन लोगों को।
चलिए दो तारीख को बिहार में खेला होगा। और इसी के साथ ये थे हमारे साथ आर जे डी प्रवक्ता शक्ति यादव जी, और इनका कहना है कि आर जे डी जो है वो दोनों सीटों पर फतेह कर लेगी, लेकिन अब तो आने वाला वक्त बताएगा कि दो नवंबर को किसकी जीत होती है और किसकी हार होती है। बने रहिए हमारे साथ। मेरा नाम वरुण झा है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे।